दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है ब्रायन और कैसी नाम के एक कपल को दिखाते हुए, जिनकी कुछ ही दिनों में शादी होने वाली थी, लेकिन फिलहाल इनका रिश्ता कुछ ठीक नहीं चल रहा था। इसलिए डिसाइड करते हैं कि ये दोनों शादी करने से पहले कुछ वक्त एक दूसरे के साथ स्पेंड करेंगे। इसके लिए ये इटली जाने का प्लान बनाते हैं, जहां ये एक बड़ा सा घर बुक कर देते हैं और जब वहां पे पहुंचते हैं तो देखते हैं कि उनका कैब ड्राइवर उन्हें किसी और घर के पास ले आया है। जिसके बाद ये अपने ड्राइवर से कहते हैं कि ये वो घर नहीं है जो हमने बुक किया था, और फिर ड्राइवर इन्हें इनके घर तक पहुंचा देता है। ये घर बहुत ही बड़ा और खूबसूरत होता है। साथ ही इन्हें टेबल पर एक वाइन की बोतल भी रखी हुई मिलती है जो इस घर के ओनर ने इनके लिए रखी थी। वहीं एक नोट भी होता है जिसमें लिखा था कि मैं पास ही के शहर में हूँ, अगर जरूरत पड़े तो आप फोन कर सकते हैं। इसके बाद दोनों कुछ रोमांटिक मोमेंट्स एंजॉय करते हैं और इतने में ही ब्रायन का फोन रिंग करने लगता है। कैसी उससे कहती है कि हम दोनों जब तक यहाँ पे हैं तब तक अपने फोन को बंद रखेंगे। कैसी की बात मानकर ब्रायन अपना फोन बंद करने के लिए जाता है और देखता है कि कैसी के फोन पर उसके एक्स बॉयफ्रेंड का कॉल आ रहा है। दरअसल इसी लड़की की वजह से कैसी ने ब्रायन को चीट किया था और इनके रिलेशन में प्रॉब्लम्स आ गई थी, जिन्हें दूर करने के लिए ये दोनों यहाँ पे आए थे। इसके बाद कैसी ब्रायन को नीचे स्विमिंग पूल में बुलाती है और दोनों इंटीमेट होने ही वाले होते हैं कि ब्रायन का मूड खराब हो जाता है, इसलिए वो कैसी के साथ इंटीमेट नहीं हो पाता, जिस वजह से वो उससे नाराज हो जाती है। हालांकि वो उसे मनाने की कोशिश करता है पर वो सो जाती है। इसके बाद ब्रायन जब घर में रखी चीजों को देख रहा होता है तब उसे एक बहुत ही अजीब सी किताब मिलती है जिसे पढ़ते पढ़ते वो सो जाता है। अगली सुबह कैसी ब्रायन के लिए नाश्ता बनाती है और जॉगिंग करने के लिए निकल जाती है, पर रास्ते में गिरने की वजह से उसके पैर पे चोट लग जाती है। तभी रास्ते से गुजरती एक कार से फेडरिको नाम का लड़का बाहर निकलता है और कैसी को उसके घर तक लिफ्ट देता है। कैसी उसे घर में आने के लिए कहती है, जिसके बाद वो उसके साथ अंदर आ जाता है और जब ये दोनों बैठकर बातें कर रहे होते हैं तभी यहाँ पर ब्रायन आ जाता है, जो फेडरिको को देखकर काफी हैरान होता है। तब कैसी उसे पूरी बात बताती है, जिस पर ब्रायन उसे कहता है कि हमें शॉपिंग के लिए देर हो रही है। ये सुनकर फेडरिको उन्हें कहता है कि मैं उसी तरफ जा रहा हूँ, अगर तुम चाहो तो मैं तुम दोनों को लिफ्ट दे सकता हूँ। पर ब्रायन उसे मना कर देता है, जिसके बाद फेडरिको यहाँ से चला जाता है और उसके जाने के बाद ब्रायन कैसी से कहता है कि मुझे ये आदमी बहुत ही अजीब लगा, पर कैसी उसकी तारीफ करते हुए कहती है कि वो बहुत अच्छा है, आज उसने मेरी बहुत हेल्प की। जिसके बाद दोनों शावर लेने जाते हैं और फिर इंटीमेट होने लगते हैं। लेकिन ब्रायन अभी तक कैसी के धोखे को भूल नहीं पाया था, इसलिए वो उसके साथ इंटीमेट नहीं हो पाता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि इस घर में हिडन कैमरास लगे हुए हैं जो उनकी हर एक्टिविटी को रिकॉर्ड कर रहे हैं और ये रिकॉर्डिंग फेडरिको अपने घर पे देख रहा है। इसके बाद हम इन तीनों को कार से टाउन जाते हुए देखते हैं, जहां फेडरिको ब्रायन से पूछता है कि तुम दोनों कैसे मिले थे। इस पर वो कॉफी शॉप का नाम लेता है, लेकिन कैसी उसे कहती है कि हम डेटिंग ऐप पर मिले थे। बात करते करते ये तीनों टाउन पहुंच जाते हैं, जहां ब्रायन कैसी से कहता है कि मुझे लगता है फेडरिको तुम्हें पसंद करता है। इस पर कैसी कहती है कि हम दोनों फ्रेंड भी हो सकते हैं, लेकिन तभी ब्रायन को कैसी का चीट करना याद आ जाता है और वो उससे कहता है कि जो कुछ तुमने मेरे साथ किया मैं उसे भूल नहीं पा रहा हूँ। यानी ब्रायन ने अभी तक कैसी को माफ नहीं किया था। इसके बाद कैसी उसे कहती है कि हम दोनों अपने रिश्ते को ठीक करने के लिए यहाँ पे आए थे, पर अब शायद ऐसा नहीं हो सकता। इतना कहकर वो रोते हुए यहाँ से चली जाती है और एटीएम मशीन से पैसे निकालने की कोशिश करती है, लेकिन एटीएम मशीन की लैंग्वेज उसे समझ में नहीं आती। इतने में ही यहाँ पे फेडरिको आ जाता है और कैसी उससे कहती है कि मैं जब भी प्रॉब्लम में होती हूँ तुम मेरी हेल्प करने आ जाते हो। जिसके बाद वो पैसे लेकर घर आ जाती है और ब्रायन को हम एक बार में देखते हैं जहां फेडरिको भी आ जाता है। उसे देखकर ब्रायन उसे सॉरी कहता है और अपने मन की उसे सारी बात बता देता है, यहाँ तक कि वो कैसी के धोखे से लेकर अपने रॉक स्टार ना बन पाने तक की सारी कहानी उसके सामने रख देता है और फिर उससे कहता है कि मैं कैसी से बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन उसके धोखे को भुला नहीं पा रहा हूँ। ये सुनकर फेडरिको कुछ नहीं बोलता और ना ही अपने बारे में ब्रायन को कुछ बताता है। इतने में ही यहाँ पर दो लड़कियां आ जाती हैं, जिन्हें देखकर फेडरिको ब्रायन से कहता है कि तुम्हें अपना मूड अच्छा करने के लिए इन लड़कियों से बात करनी चाहिए। इसके बाद ब्रायन भी उन लड़कियों से मिलता है और खूब ड्रिंक करता है। फिर फेडरिको उसे कहता है कि आज रात मैं तुम्हारे घर जाऊंगा क्योंकि मेरे पास तुम्हारे घर की चाबी है। ब्रायन उसकी बात सुनता तो है, लेकिन नशे की वजह से कुछ समझ नहीं पाता और उन लड़कियों के साथ इंटीमेट होने के लिए रूम में चला जाता है। इधर रात में फेडरिको कैसी के रूम में आ जाता है जहां वो सो रही होती है और वो उसके बालों को टच करता है। कैसी को लगता है कि ये ब्रायन है, वो उसे किस करती है और फिर सो जाती है। सुबह जब ब्रायन की आंखें खुलती है तो वो जल्दी से अपने घर जाता है, जहां कैसी उसे कहती है कि मैंने बहुत देर तक तुम्हारा इंतजार किया था। वो कैसी से कल रात के बारे में कोई बात नहीं करता और शावर लेने के लिए चला जाता है। तभी उसे फेडरिको की वो बात याद आती है कि उसके पास ब्रायन के घर की चाबी है। वो कैसी से पूछता है कि क्या कल रात फेडरिको यहाँ पे आया था। ये सुनकर वो गुस्सा हो जाती है और उसे कहने लगती है कि तुम्हें मुझ पर जरा भी ट्रस्ट नहीं है और तुम फेडरिको के बारे में इतना गलत क्यों सोचते हो। ब्रायन उसकी किसी बात का जवाब नहीं देता और फेडरिको के घर पहुंच जाता है। यहाँ हमें पता चलता है कि फेडरिको उसी घर में रहता है जहां ब्रायन और कैसी का ड्राइवर उन्हें गलती से ले गया था। हालांकि जब ब्रायन उससे मिलने के लिए उसके घर जाता है तब उसे पता लगता है कि फेडरिको अब इस घर में नहीं रहता है। इधर फेडरिको कैसी के घर आकर उससे कहता है कि मैंने रैबिट का शिकार किया है और आज रात में तुम दोनों के लिए डिनर बनाना चाहता हूँ। इस पर कैसी राजी हो जाती है, जिसके बाद ब्रायन भी यहाँ पे आ जाता है और इन दोनों को बात करते हुए देखता है। फेडरिको उसे कहता है कि मैं कल रात के बारे में कैसी को बता रहा था। ये सुनकर ब्रायन जल्दी से उसे साइड में ले जाकर कहता है कि मेरे घर से अभी निकल जाओ। फिर फेडरिको उससे पूछता है कि क्या अब हम दोस्त नहीं हैं? अगर नहीं है तो फिर मैं कैसी को कल रात के बारे में सब कुछ बता देता हूँ कि कैसे तुमने होटल के रूम में उन लड़कियों के साथ रात गुजारी है। इसके बाद ब्रायन उससे पूछता है कि आखिर तुम चाहते क्या हो, जिस पर वो डिनर का नाम लेता है और फिर तीनों डिनर करते हैं। फेडरिको के घर जाते वक्त ब्रायन उसे दोबारा यहाँ ना आने को कहता है, साथ ही पुलिस बुलाने की धमकी देता है। इस पर फेडरिको हंसते हुए उसे कहता है कि प्लीज ऐसा मत करना, मैंने तुम्हारे लिए डिनर बनाया है और उसके बदले तुम मुझे ये सजा दोगे। इतना कहकर वो यहाँ से चला जाता है। उसके जाते ही ब्रायन कैसी से कहता है कि मुझे फेडरिको बहुत डेंजरस इंसान लगता है, जिस पर कैसी कहती है हाँ आज मुझे भी ऐसा लगा। फिर ब्रायन घर के ओनर को फोन करता है और उससे कहता है कि हमारा जो पड़ोसी है वो हमें बहुत परेशान कर रहा है। इधर हम देखते हैं कि फेडरिको कैमरास के जरिए ब्रायन और ओनर की सारी बातें सुन रहा है। इसके बाद ब्रायन कैसी को कल रात के बारे में सब कुछ सच बता देता है, क्योंकि वो उससे कुछ छुपाना नहीं चाहता था। वो उससे कहता है कि मैं बहुत नशे में था, लेकिन मैंने उन लड़कियों के साथ कुछ भी नहीं किया। ये सुनकर कैसी उससे पूछती है कि क्या तुम मुझसे बदला ले रहे हो। इस पर वो मना कर देता है और फिर दोनों एक दूसरे को माफ कर देते हैं। फिर ब्रायन म्यूजिक लगाकर वाइन लेने नीचे बेसमेंट में जाता है कि तभी बेसमेंट का दरवाजा अपने आप ही बंद हो जाता है। वो उसे खोलने की बहुत कोशिश करता है लेकिन वो खुलता नहीं है। तभी ब्रायन की नजर वाइन रैक के पीछे लगे एक हिडन डोर पर पड़ती है, जिसे खोलकर वो अंदर चला जाता है और वहां रखी चीजों को देखने लगता है। इधर कैसी को बेड पर एक ब्लाइंड फोल्ड मिलता है, जिसे वो ये सोच के पहन लेती है कि ये ब्रायन ने उसके लिए रखा है। पर तभी कमरे में फेडरिको आ जाता है जो उसके साथ इंटीमेट होने लगता है और कैसी सोचती कि ये ब्रायन है। तभी हमें पता चलता है कि ब्रायन को बेसमेंट में बंद फेडरिको ने ही किया है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ब्रायन दरवाजे के जरिए रास्ता ढूंढकर अब बेडरूम की तरफ बढ़ रहा है। तभी फेडरिको को उसके आने की आवाज सुनाई देती है, जिस वजह से वो यहाँ से भाग जाता है। अब कैसी भी अपनी आंखों पर बंधी पट्टी हटा देती है और जब फोन चेक करती है तो उसे किसी ने ब्रायन की इंटीमेट वीडियो भेजी थी जो उस रात की थी। वहीं ब्रायन जब रूम में आता है तो उसे स्क्रीन पर फेडरिको और कैसी की इंटीमेट वीडियो दिखाई जाती है, जिसे देखने के बाद वो काफी गुस्सा करता है और ये दोनों ही एक दूसरे पर शक करने लगते हैं। ब्रायन को लगता है कि फेडरिको और कैसी उस रात इंटीमेट हुए थे जब वो घर पर नहीं था, इसलिए वो गुस्से में कैसी से कहता है कि क्या तुमने फेडरिको को वीडियो रिकॉर्ड करने का आइडिया दिया था। साथ ही वो उससे ये भी पूछता है कि क्या तुम्हारे कहने पर फेडरिको ने मुझे इतनी ड्रिंक पिलाई थी। ये सुनकर कैसी को भी गुस्सा आ जाता है और वो उससे कहती है कि तुम उस रात उन लड़कियों के साथ इंटीमेट हुए थे, जिसके बाद वो उसे वीडियो दिखाती है और फोन स्क्रीन पर मार देती है। जैसे ही स्क्रीन का कांच टूटता है वो देखते हैं कि उसके पीछे हिडन कैमरास लगे हुए हैं और वो समझ जाते हैं कि ये काम फेडरिको का ही है। ये दोनों पुलिस को कॉल करने की कोशिश करते हैं लेकिन कर नहीं पाते। वहीं फेडरिको भी यहाँ आ जाता है और उनसे कहता है कि तुम दोनों को इन कैमरों के बारे में पता नहीं लगना चाहिए था। वैसे तो मैं यहाँ आए हुए सभी लोगों को देखता हूं पर उनकी लाइफ में इंटरफेयर नहीं करता, लेकिन कैसी को देखते ही मुझे उससे प्यार हो गया। फेडरिको के हाथ में एक चाकू भी था जिसे ब्रायन छीनने की कोशिश करता है और दोनों में हाथापाई हो जाती है। ब्रायन को बचाने के लिए कैसी लोहे के सरिये से जैसे ही फेडरिको पर वार करती है वो उसके पेट में घुस जाता है, जिस वजह से उसकी डेथ हो जाती है और ये दोनों जल्दी से उसकी लाश को छुपा देते हैं। इतने में ही यहाँ इस घर का ओनर आ जाता है जो ब्रायन से पूछता है कि क्या अभी वो पड़ोसी आपको परेशान करता है। इस पर ब्रायन मना कर देता है।
जिसके बाद वो ओनर वहां से निकलकर सीधे फेडरिको के घर जाता है, यानी कि ये दोनों मिले हुए थे। वो रिकॉर्डिंग में देखता है कि किस तरह इन लोगों ने फेडरिको को मार दिया और फिर वो गुस्से में दोबारा कैसी के घर जाता है और उससे कहता है कि मैं जानता हूं कि तुम दोनों ने क्या किया है। तभी यहाँ ब्रायन भी आ जाता है, जिस पर ओनर गन तान देता है और शूट करने ही वाला होता है कि तभी कैसी उसे भी चाकू से मार देती है और फिर ये दोनों मिलकर इन डेड बॉडीज को जला देते हैं, साथ ही सभी रिकॉर्डिंग्स को भी डिलीट कर देते हैं। इसके बाद कैसी और ब्रायन अपने घर वापस लौट आते हैं, लेकिन तभी मूवी में एक ट्विस्ट आता है। दरअसल उस घर के बाहर भी कैमरे लगे हुए थे जिसमें ब्रायन और कैसी लाशों को जलाते हुए रिकॉर्ड हो जाते हैं और ये सभी रिकॉर्डिंग को एक इंसान नहीं बल्कि दुनिया भर के लोग देख रहे थे। दरअसल जो भी कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा था वो सब एक प्राइवेट वेबसाइट पर लाइव टेलीकास्ट हो रहा था, यानी दुनिया भर के लोग ये क्राइम होते हुए देख रहे थे, पर कुछ कह नहीं सकते क्योंकि ये वेबसाइट इलीगल थी। वहीं इस वेबसाइट पर इस घर की तरह और भी कई घर थे जिनमें हिडन कैमरास लगे हुए थे और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको इस मूवी का लिंक चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे आपसे आने वाली वीडियोस मिस ना हो। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.